आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ अगर हम उस नमबर को 15 से मल्टिप्लाई करते हैं तो कितना बढ़ जाता है? 196 ग्रेटर हो जाता है तो हमको वही नमबर फाइंड करना है कि वो नमबर कितना होगा ठीक है, तो हम क्या कर सकते हैं इसको? तो हम सब पहले नमबर से पूछ कर लेते हैं हो जाएगा let the number b x let the number b ऐसे question को हम जो है option से भी कर सकते हैं but option में हमको क्या multiply करना पड़ेगा 15 का हर एक option के लिए पहले फिर हमको check करना पड़ेगा कि उससे 196 ज्यादा है की नहीं तो इसलिए हम option से ना choose करके ऐसा general method ले ले लेते हैं ठीक है तो अब उसने जो question बोला सिर्फ हमको उतना करना ठीक है तो find the number which one multiplied by 15 तो हमने 15 से multiply कर दिया जैसे 15 से multiply किया तो वो number कितना बढ़ जाता है 196 तो number पहले था कितना वो x था अब कितना हो गया 196 हो गया तो x को इधर ले आएंगे तो 14 x आ गया 196 और डिवाइड कर देंगे तो कितना आ गया इसको डिवाइड करने पर आया answer 14 तो देखो हमने इसको general method से किया तो 3 line में आ गया अगर option के थूर जाते हैं तो हमको हर एक option के लिए हमको check करना पड़ता 15 से पहले multiply कर रहते हैं जैसे इसने बोला है और उसके बाद देखते हैं कि वो number 190 की ज्यादा है कि नहीं इसलिए हम कभी कभी करते हैं mostly ऐसे question में जोटे जोटे होते हैं general method से करते हैं तो एक line में ही या यह दो-तीन step में solve हो जाता है और options के लिए करते हैं जब कोई बड़ा question होता है कि general method से भी ज़्यादा time लागेगा तब हम option को choose करते हैं ठीक है तो इसका answer भी तो 14 है मतलब पहला option correct है क्लासिक स्ट्वेल से लेके meet IIT जेई means और advance के लेवल ता 10 million से जादा स्टुडेंट्स कभर होसा आज ही डाउनलूट के ले डाउटने टाप या WhatsApp कीचे अपने डाउट आउट 4444 सोपर